नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल success place में। इस वीडियो में हम बात करेंगे दो इंपॉर्टेंट शेयर के बारे में, जिसके बारे में आप काफ़ी सारी न्यूज़ देखते होंगे, कई सारे वीडियोज में भी आप देखते होंगे कि बोले जाएगा कि ये शेयर नीचे आएगा, ये शेयर नीचे आएगा, ये शेयर नीचे आएगा, तब खरीदना, अभी मत खरीदना, इस ब्रोकरेज ने ये टारगेट दिया। तो दोस्तों आपको न्यूज़ से लगातार अपडेट रहना चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक्स ये जो शेयर है काफ़ी दिग्गज शेयर है, ये दोनों का दोनों। तो चलिए दोनों शेयर के बारे में हम बारी बारी से बात करते हैं। पहला है रिलायंस। रिलायंस के बारे में आपको बताएगा, ये बहुत बड़ा रैली दे चुका है। अब बड़ा रैली के बाद इसमें करेक्शन आएगा, गिरावट आएगा। तो दोस्तों आपको न्यूज़ से अपडेट रहना चाहिए। आज भी न्यूज़ आया है कि टिकटॉक जो है वो बात कर रहा है रिलायंस से इन्वेस्ट करने के लिए। रिलायंस से इन्वेस्ट करने के लिए क्यों बोल रहा है? क्योंकि तब वो इंडियन कंपनी हो जाएगी। जब उसमें स्टेक ले लेगा रिलायंस, जब उसमें मेजोरिटी स्टेक रिलायंस का हो जाएगा तो निश्चित है कि वो इंडियन कंपनी बन गया, अब वो इंडिया में इजीली ऑपरेट हो सकता है। तो ये सारी न्यूज़ से आपको अपडेट रहना चाहिए। तो बाइट डांस जो है टिकटॉक की पेरेंट कंपनी, वो बात कर रही है रिलायंस से। अरामको वो भी डील बात चल रही है, सिर्फ वैल्यूएशन को लेकर दिक्कत है, क्योंकि पैंडेमिक के कारण जो पेट्रोलियम कारोबार है उसका वैल्यूएशन काफ़ी कम हो चुका है, तो वैल्यूएशन का डील उससे चल रहा है। अगर कोई भी डील का न्यूज़ आ जाता है तो फिर आप रिलायंस में जो आप 2000 का लेवल देख रहे हैं वहाँ आपको नहीं दिखेगा रिलायंस, निश्चित है कि उससे बहुत ही आगे आपको दिखेगा। तो इसलिए लगातार अपडेट रहना चाहिए कि इसमें गिरावट तो आएगा, 100 पॉइंट 200 पॉइंट आए, एक न्यूज़ में ही आपको 200-300 पॉइंट मूव कर जाएगा। तो इन सब बात को आपको ध्यान रखना है कि कोई भी न्यूज़ आता है तो उससे रिलायंस में एक बहुत बड़ा मूव आपको देखने मिल सकता है। इसके लेवल्स और टारगेट की बात करें तो इसमें अभी कोई सपोर्ट लेवल काम नहीं कर सकता है। अभी आप देख सकते हैं इसमें यहाँ से जो रैली पकड़ा वो वन डायरेक्शन रैली था। इसमें ऐसा नहीं कि एक बार शेयर में गिरावट आया, सपोर्ट लिया, फिर उसमें तेजी देखने मिला। ये वन वे रैली था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक बार थोड़ा सा डाउन आया तो 2000 के प्राइस पर सपोर्ट लिया और वहाँ से एक ही दिन में अपना सारा का सारा गिरावट रिकवर कर लिया। तो ये आप यहाँ पर ध्यान बनाए रखिए, ये 2000 के प्राइस पे भी आपको मिल जाता है तो काफ़ी बेहतरीन है। लेकिन अगर मार्केट में ही आपको करेक्शन का भी देखने मिल जाए, मतलब समझिए कि हमारा ग्लोबल मार्केट काफ़ी करेक्ट होता है तो इंडियन मार्केट भी करेक्शन दिखाएगा, तो वैसे में आपको इसमें गिरावट देखने मिल सकता है, अदरवाइज आपको कोई गिरावट नहीं आएगा। तो इन सब बातों से आप लगातार अपडेट रहिए। तो ये टेक्निकल चार्ट्स में भी इसमें आपको कुछ नहीं कर सकता है कि अभी टेक्निकल चार्ट्स, क्योंकि ये न्यूज़ बेस्ड रैली था, जो न्यूज़ आया इसमें एक से एक न्यूज़ आते गया और रिलायंस मूव करते गया। तो अब ये जो न्यूज़ बेस्ड रैली है, जैसे ये ख़त्म हो जाता है तो फिर से रिलायंस अपना सपोर्ट बनाएगा, अपना रेसिस्टेंस पता चलेगा रिलायंस कहाँ पर रेसिस्टेंस ले रहा है। ऐसे आप देखते हैं ये जो 2200 है उसको बार बार टकरा करके लौट जा रही, टकराती है लौट जाती है। तो कोई भी न्यूज़ आया तो फिर ये 2200 को ईजिली क्रॉस कर जाएगा। तो इन सब बातों को आप ध्यान रखिएगा। तो ये पहला शेयर था। अब दूसरे शेयर पर चलते हैं। दूसरा है हमारा एवेन्यू सुपरमार्ट। ये भी काफ़ी बेहतरीन शेयर है। इसमें भी आपको बहुत सारे न्यूज़ आएंगे कि result 80% से ज़्यादा गिरावट आ चुका है। इसके जो मॉल है डीमार्ट के, उसमें नेसेसरी आइटम को छोड़कर कुछ भी नहीं बिक रहा है। तो दोस्तों वैक्सीन के न्यूज़ आ रहे हैं, मतलब, और धीरे धीरे सिचुएशन नॉर्मल हो जा रहा है, धीरे धीरे लोग कोरोना से डरना बंद करते जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ये पॉजिटिव बन के आ रही है। जैसे मॉल खुल गया एक बार तो फिर मार्केट को तो पता है, मार्केट को पता चल गया कि मॉल खुल चुका, अगला क्वार्टर result काफ़ी बेहतर होगा। तो जैसे अगला क्वार्टर का result बेहतर होगा तो जो बड़े बड़े इन्वेस्टर है वो इसमें इन्वेस्ट करेंगे, वो आपका इंतजार थोड़े करेंगे कि आप इन्वेस्ट करें तब फिर वो करेंगे। तो जैसे वो इन्वेस्ट करेंगे, जैसे डिमांड काफ़ी बढ़ गया, शेयर कम मिल रहा है, तो वैसे ये शेयर का प्राइस मोमेंटम पकड़ लेगा। तो जैसे मार्केट को पता चलेगा कि ये मॉल ओपन हो चुका है, सब चीज़ नॉर्मल हो चुका है, तो इसको आप फिर आप इसको पकड़ नहीं पाएंगे। तो याद रखिए इसमें जो result में गिरावट आया, result में खराबी हुआ, तो ये देखते हैं उस समय ये शेयर का प्राइस था 2300 के ऊपर और वो डायरेक्ट ही वहाँ से गिरावट आया 2000 के भी नीचे के प्राइस पर, और वहाँ से देखते हैं फिर से इसमें रिकवरी आ गया। तो कहाँ है आज भी देखते हैं ये काफ़ी तेज़ है। तो कोई भी result का इफेक्ट 1-2 दिन तक, 2, 4, 5 दिन तक रहा, फिर सारा result का इफेक्ट खत्म हो गया, क्योंकि फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स है और सब कोई जान रहा है कि जो हमारा अभी सिचुएशन है वो काफ़ी ख़राब है। तो हर कंपनी के लिए ख़राब है, हर स्टॉक के लिए ख़राब है। कुछ कंपनियों को छोड़ दें जैसे IT sector का है, फार्मा सेक्टर का, तो हर किसी के लिए सिचुएशन ख़राब है। तो इस सिचुएशन का पता हर किसी को है कि बिजनेस अभी बंद रहने वाले हैं, आगे 6 महीना 5 महीने जो भी बंद रहेगा तो सारी कंपनियों के बिजनेस बंद हैं, तो हर किसी को पता भी है। तो ये स्टॉक्स जो है अभी आपको अगर बिजनेस ऐसा ख़राब नहीं होता, सिचुएशन ख़राब नहीं होता, तो 3000 के ऊपर ये शेयर आपको मिलता। इसलिए ये शेयर अभी 2000 के करीब आपको मिल रहा है, क्योंकि जो बिजनेस है पूरी तरह से बंद है और जो भी मॉल है इस कंपनी के खुद के हैं। तो इन सब बातों को ध्यान रखिएगा। तो अब इसके टेक्निकल एनालिसिस यहाँ पर आप कर सकते हैं। इसमें जो टेक्निकल्स है आप यहाँ पर देखिएगा 2000 पर ये बहुत बड़ा सपोर्ट यहाँ पर लिया था। पहले ये 2000 पर रेसिस्टेंस बना हुआ था, पहले 2000 के प्राइस को देखते हैं यहाँ पर क्रॉस नहीं कर पाता था ये। अब ये 2000 इसका सपोर्ट बन चुका है। तो 2000 के सपोर्ट को अगर ब्रेक करता है कभी, मतलब अगला result भी काफ़ी ख़राब होता है, सिचुएशन ख़राब बना रहता है, तो आपको 2000 के नीचे ये जाता हुआ मिलेगा, नहीं तो ये 2000 इसका सपोर्ट लेवल है। अब अभी जो ऊपर का रेसिस्टेंस है वो हमारा है 2200, क्योंकि यहाँ आप देख सकते हैं 1 टाइम्स 2 टाइम्स, यहाँ पर देख लीजिए 3 टाइम्स, तो कई टाइम्स यहाँ पर ये सपोर्ट लेता था। अब ये सपोर्ट के नीचे ब्रेक करके नीचे आ गया, तो ये बन गया इसका रेसिस्टेंस। तो 2200 इसका रेसिस्टेंस है जिसको ये ब्रेक करने पर है। जैसे यहाँ पर ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग दे देता है, 1-2 दिन सस्टेन कर सकता है, मतलब ऊपर 2200 के ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो निश्चित है कि ये आपको सपोर्ट बन जाएगा फिर।
तो सपोर्ट और रेसिस्टेंस याद रखिएगा। और जो भी न्यूज बेस्ड है, जब तक न्यूज नहीं आता है कि सारा सिचुएशन नॉर्मल हो गया, सारे मॉल खुल गए इसके, तब तक इसमें आपको मोमेंटम देखने नहीं मिल सकता है। अगर बात करें फंडामेंटल एनालिसिस का, तो आप मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर रेडीमेड फंडामेंटल्स सारे पैरामीटर्स मिलते हैं, उसको देख सकते हैं। चलिए हम मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर चलते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर। यहाँ पर आप वैल्यूएशन देख सकते हैं कंपनी का। तो रिलायंस हर कोई जानता है, मार्केट की सबसे बड़ी कंपनी है मार्केट कैपिटलाइजेशन में। देखते हैं 13,67,000 करोड़ का मार्केट कैप है और कंपनी की डिविडेंड भी पे करती है। earning पर शेयर 49 का है। तो जो भी है आप देख सकते हैं यहाँ पर मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर आकर के। बहुत सारे लोग पूछते हैं कहाँ पर देखते हैं, सारा इन्फॉर्मेशन आप मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर आकर देख सकते हैं। रिलायंस के बारे में जितना कहा जाए कम है, क्योंकि ये बहुत बड़ी कंपनी बनने जा रही है, तो बहुत बड़ा ये स्टॉक भी बनेगा। और यहाँ डिविडेंड देखते हैं, हर साल डिविडेंड भी कंपनी पे करती है। फाइनेंशियल देखिएगा तो फाइनेंशियल भी काफ़ी बेहतरीन है। जो जियो प्लेटफॉर्म है अभी काफ़ी बेहतरीन इसके फाइनेंशियल result को बना के रखा है। यहाँ पर देखिए 12,000 करोड़ का जो है प्रॉफिट हुआ है, उससे पहले 6,000 करोड़ का था। तो year on year basis, quarter on quarter basis दोनों जंप किया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिएगा तो वो भी काफ़ी बेहतरीन है, 50.17% देखते हैं प्रमोटर्स के पास है और प्रमोटर्स का स्टेक लगातार बढ़ा है। यहाँ से आप देखते जाइए दिसंबर से यहाँ जून तक में ये जो है 0.14% प्रमोटर्स का स्टेक बढ़ा है। तो ये भी आपके लिए पॉजिटिव साइन है। यहाँ से भी लोग पकड़ सकता है कि प्रमोटर्स जब इसमें बुलिश है तो आपको भी बुलिश रहनी चाहिए। बात करें बैलेंस शीट का, तो बैलेंस शीट पे आपको डेट दिखेगा। डेट जो है, कर्ज जो है कंपनी का पूरी तरह से खत्म हो चुका है। डेट 2,30,000 करोड़ का दिख रहा है, जो कि पूरी तरह से खत्म हो चुका है। अब तो कंपनी के पास जो इन्वेस्टमेंट आएगा वो इसके मतलब एक्सपेंशन में यूज किया जाएगा, एक्सपेंशन में, क्योंकि डेट खत्म हो चुका है कंपनी का। रिजर्व भी काफ़ी है कंपनी के पास 4,18,000 करोड़ का। तो इन सब बात को आप याद रखिएगा। उसके बाद एवेन्यू सुपरमार्ट, इसका भी आप वैल्यूएशन देख सकते हैं। यहाँ पर आप वैल्यूएशन पर क्लिक कीजिए तो वैल्यूएशन पर 1,43,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। कंपनी डिविडेंड पे नहीं करती, पूरी तरह से ग्रोथ पर फोकस पर करती है। तो निश्चित है कि ये काफ़ी बेहतरीन कंपनी बनने क्योंकि लगातार ग्रोथ कर रही है। और जो इस कंपनी का ग्रोथ है, अपना लैंड खरीदती है, अपना मॉल बनाती है, तो काफ़ी अच्छा एसर्ट भी है इस कंपनी के पास। ये सारा पैरामीटर्स आपको याद रहनी चाहिए। कंपनी के पास डिविडेंड देखिएगा, कभी डिविडेंड नहीं दी है, bonus स्प्लिट ये नहीं दी है। फाइनेंशियल पर जाकर के आप result देखते हैं, result काफ़ी प्रभावित हुआ है कंपनी का। यहाँ पर देख लीजिए, पहले 271 करोड़ का प्रॉफिट था क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस, जो कि उससे पहले देखिएगा जून 19 में 323 करोड़ का था, जो कि मात्र 40 करोड़ का प्रॉफिट हुआ, क्योंकि लॉकडाउन रहा, कोई भी सामान अच्छी तरह से सेल नहीं हुआ, मॉल पूरी तरह से बंद था।
उसके बाद शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिएगा तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास जो मैक्सिमम स्टेक हो सकता है 75%, तो उतना स्टेक प्रमोटर्स के पास है। तो हर पैरामीटर्स पर देखिएगा कंपनी काफ़ी बेहतरीन है। बैलेंस शीट देखते हैं तो बैलेंस शीट पे जो डेट है कंपनी के पास, कर्ज बिल्कुल जीरो है, देखते हैं 3.73 करोड़, तो ये तो मामूली डेप्ट है 3 करोड़। जहां कंपनी का प्रॉफिट ही 300 करोड़ है तो 3 करोड़ डेप्ट, तो ये तो निग्लिजिबल हो गया। कंपनी के पास रिजर्व देखिएगा काफ़ी ज़्यादा है, 10,000 करोड़ का रिजर्व है कंपनी के पास। तो ये रिजर्व क्या करेगी, आपको bonus बना करके देगी, शेयर नया शेयर बना करके आपको bonus के रूप में फ्री शेयर देगी। तो ये बेहतरीन बैलेंस शीट था और बेहतरीन दो कंपनी था जिसमें हर गिरावट में आपको इन्वेस्ट करनी चाहिए। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर तो बनता ही है, साथ ही साथ चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।